जब से NEET का रिजल्ट अनाउंस हुआ है, एक ही चीज ने सबको परेशान करके रखा है कि ये CUT OFF अनएक्सपेक्टेडली इतना हाई कैसे चला गया है। वैसे 2022 की बात करो तो वहां पे CUT OFF 598 के आसपास था, 2023 में CUT OFF 615 के आसपास रहा, लेकिन अब बातें हो रही है कि CUT OFF 655 के आसपास जा रहा है। ये बहुत ही अनएक्सपेक्टेडली हाई है और ये एक बहुत शॉकिंग चीज भी है। और इसी चीज को थोड़ा और वैलिडिफाई करने के लिए या फिर इसी चीज को थोड़ा और कंक्रीट करने के लिए हमने काफी सारे डेटा अरेंज किए। हमारी पूरी टीम ने बैठ के बहुत सारे डेटा को अरेंज किया, उसके हिसाब से पता किया कि क्या स्कोर पे क्या रैंक बन रही है और उस रैंक के हिसाब से एग्जैक्ट CUT OFF निकालने की कोशिश की है। तो ये जो सेशन है वो आपको बहुत ही डेटा के ऊपर मिलेगा, जहां पे हम रियल डेटा के बेस्ड बातें करेंगे और उसके ऊपर आपको एक रियल नंबर बताएंगे जो CUT OFF होने के चांसेस सबसे हाई है। ठीक है, तो चलिए एक बार बात करते हैं कि क्या रहा है डेटा। ये रहा आपके सामने ऑल इंडिया रैंक का चार्ट, एक बार आप खुद ही देख लीजिए, इसको हम एक्सप्लेन तो कर ही देने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहां पे कि छह सात सौ बीस मार्क्स में से, मतलब 720 और 710 के बीच में आप देखोगे इसी रेंज में 392 स्टूडेंट्स के आसपास रह रहे हैं। ठीक है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ के ऊपर बच्चे हैं ये जो 710 के ऊपर स्कोर कर रहा है। ये अनएक्सपेक्टेड नंबर है। आप सोचो कितने सारे टॉपर्स निकलने वाले इस बार। ये 700 से 710 के बीच में आप देखोगे तो 392 से 1500 की रैंक जा रही है, यानी कि अप्रोक्सीमेटली 700 पे 1500 के आसपास रैंक जाएगी। शायद ये 1500 से थोड़ा सा एक्सीड भी कर जाए, लेकिन ये स्टिल 700 के ऊपर 1500 से ज्यादा बच्चों का होना एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि ये बहुत ही हॉरिबल सिचुएशन हो रही है, जहां पे एक तरीके से बहुत हाई स्कोर लाने वाले बच्चे बहुत ज्यादा हो रहे हैं। ठीक है, फिर हम आगे देखें तो 680 के ऊपर और 700 के बीच में अगर स्कोर लाने वाले बच्चे देखें तो 8200 जितने बच्चे हो रहे जो 680 के ऊपर स्कोर कर रहे हैं। इसी हिसाब से 665 के ऊपर आप देखोगे तो 17,850 के भी ज्यादा बच्चे हैं जो 665 के ऊपर है कुल मिला के। और इसी तरह से आप आगे के भी कट ऑफ्स देख सकते हैं। 630 के ऊपर 48,000 से भी ज्यादा बच्चे हैं, 600 के ऊपर कुल मिला के 78,000 से ज्यादा बच्चे 600 प्लस स्कोर कर रहे हैं। आप समझ रहे हो, 615 पिछले साल का CUT OFF था, 615 के आप आसपास आपको देखना है यहां पे, तो आप समझ सकते हैं कि कम से कम 60,000 से ज्यादा बच्चे इस बार हो सकते हैं जो 615 स्कोर कर रहे हैं।
यानी कि पिछले वाले कट ऑफ में इस बार बहुत सारे बहुत सारे स्टूडेंट्स आ गए, जबकि ऐसा नहीं था कि इस बार पेपर आसान था, पेपर का लेवल पिछले साल के जैसा ही मॉडरेट था, फिर भी बहुत ज्यादा नंबर में बच्चे एक कट ऑफ लेवल के ऊपर जा रहे हैं। यहाँ पे 500 के ऊपर आप देखोगे तो 2 लाख से ज्यादा बच्चे 500 के ऊपर स्कोर कर रहे हैं। This is very high number, this is very intense competition I can say. यहाँ पे 4 लाख से ज्यादा बच्चे जो 400 के ऊपर जा रहे हैं, 5 लाख से ज्यादा बच्चे 350 के ऊपर स्कोर कर रहे हैं, साढ़े सात लाख के आसपास बच्चे हैं जो 250 के ऊपर स्कोर कर रहे हैं। और इसी हिसाब से बाकी डेटा भी अब यहां से हम देखें तो 25 लाख बच्चों ने एग्जाम दी थी, सारे के सारे बच्चे इसी के बाद में यहां पे एक्यूमुलेट हो जाएंगे। बट क्वेश्चन यही उठता है कि ये कितने सारे जो हमारे पास बच्चे आए हैं, इतने सारे बच्चे अचानक से जो एक लेवल ऑफ मार्क्स के ऊपर आए हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? अब इन डेटा को आप देखोगे तो पहले 18,000 बच्चों के हिसाब से ही हमेशा कट ऑफ निकल जाता है, तो हम भी उसी डेटा को ध्यान में रखें तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि 660 मार्क्स जो है इस साल का कट ऑफ होने वाला है। हमारा अभी भी यही मानना है, हम यही उम्मीद रखें कि ये कट ऑफ 655 के आसपास ही रहे, 660 बहुत ज्यादा इतना भी ऊपर ना चला जाए, बट आज डेटा तो एज ऑफ now यही कहता है कि कट ऑफ 660 के आसपास ही रहेगा, मोस्ट प्रोबेबली 660 भी हो सकता है। ठीक है, तो ये है रियलिटी ऑफ कट ऑफ। मैं एक बार शिवम सर को भी बुलाना चाहूंगा कि सर आपका इस चीज के ऊपर क्या व्यू है, बताइए बच्चों को।
सर आ, बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड रहा इस बार का रिजल्ट इवन 660 मार्क्स अगर देखा जाए 720 और 660 सिर्फ और सिर्फ 60 नंबर का फ़र्क है। मतलब क्या सिर्फ वही लास्ट के 15 क्वेश्चन ही डिसाइड करेंगे आप लोगों का फ्यूचर? क्या वही 15 क्वेश्चन ही होंगे जो ये डिस्कस कर रहे होंगे आप लोगों के दिमाग में कि इससे सिलेक्शन होने वाला है? क्या यही चीज़ ही आप लोगों के लिए आगे बढ़ने वाली है? इतनी मेहनत करी, रात भर जागे, सब कुछ छोड़ दिया और फिर उसके बाद इतनी मेहनत करने के बाद पता चल रहा है कि कट ऑफ 650, 655, 660 इस तरीके से जाएगा। ये अनएक्सपेक्टेड है, ये शॉकिंग है, ये दुखद भी है, ये उस स्टूडेंट का दिल दुखाने वाला है जिसने इतनी मेहनत करी है। और आज मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि मैं क्या बोलूँ आप सभी लोगों से, क्योंकि मुझे समझ में ये चीज़ आती है कि इतनी मेहनत करने के बाद जिस स्टूडेंट ने सर 640 मार्क्स लेकर के आ रहा था और उसको लग रहा था कि मेरा कट ऑफ क्लियर होगा, उस स्टूडेंट से आज उसके मन में वाली बात आ रही होगी कि ऐसा कैसे हो सकता है कि 660 कट ऑफ जाए और मैं उस जगह पर ना आ पाऊं जहां पर मैंने अपनी रातों की नींद काली कर दी, अपने दोस्तों को छोड़ दिया, कौन सी नई मूवी लगी है वो नहीं पता मुझे, मैंने सब कुछ छोड़ दिया, सिर्फ पढ़ाई करी और उसके बाद भी मैं कुछ नंबर से रह गया।
जी, काफी सारे बच्चे, हाँ, काफी सारे बच्चे एक्चुअली जितनी भी मॉक टेस्ट दे रहे होंगे वो शायद यही सोच के दे रहे होंगे कि हम 650 तक स्कोर कर रहे हैं और ये 650 स्कोर कर रहे हैं तो हमारा तो हो ही जाएगा।
क्या वो सिर्फ 15 क्वेश्चन?
लेकिन अब उनको 650 जो मॉक टेस्ट में स्कोर कर रहे थे वो 650 का अंदाजा ही लगा के प्रिपरेशन कर रहे थे और अब जाके उन्होंने NEET की एग्जाम में भी 650 के आसपास शायद लाए होंगे और अब उनके लिए सिचुएशन खराब हो चुकी होंगी कि अब हमारा कैसे होगा जब CUT OFF अनएक्सपेक्टेडली इतना हाई जाएगा। ये नॉर्मल सिचुएशन तो नहीं है, है ना?
बिल्कुल सर, जब एग्जामिनेशन हुआ था, एग्जामिनेशन इतना इजी भी नहीं था। हम लोगों ने जो प्रेडिक्शन करी थी एग्जामिनेशन में वो थी 630 कि भाई 615 पिछली बार जा रहे हैं तो 630 ही जा सकता है, लेकिन 660 तक जाना, 655 अभी लग रहा था, 660 तक बहुत सारे डेटा के हिसाब से लग रहा है।
या हम्म
18,000 सीट्स हैं और सिर्फ उसमें 660 में ही सारी चीज़ें हो जा रही हैं। This is something unexpected और यहाँ पर ही आकर के समझ में आता है that this is the reality of the cut off, this is the reality of student, this is the reality of this examination, जहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो नंबर लेकर के आ रहे होंगे, लेकिन क्या उन स्टूडेंट का क्या जो बिल्कुल एज पे रह करके भी सिलेक्शन नहीं ले पा रहे हैं।
yes एच पे आके रुके। हम्म, क्योंकि आप देखोगे तो ये पूरी गेम कहाँ से कहाँ तक हो गई। 720 मार्क का NEET का एग्जाम होता है, लेकिन ये पूरी की पूरी गेम अभी हो गई है 660 से 720 के बीच में। उसके अलावा बाकी बच्चों का कुछ नहीं।
सिर्फ 15 क्वेश्चन है, सिर्फ 15 क्वेश्चन,
हाँ, सिर्फ उसके अलावा बाकी बच्चों का ध्यान कैसे रखा जाएगा, है ना? कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है। अब वो आप, आपको भी पता है रियलिटी क्या है, बट हाँ अब ये सच है आपके सामने। कहीं ना कहीं हम सबको इस सच को एक तरीके से एक्सेप्ट करना भी होगा और हमें उस हिसाब से सोचना भी होगा कि ये क्या हो रहा है, है ना?
और अब सिर्फ और सिर्फ माइंडसेट का गेम है। आपका माइंडसेट अब ऐसा होना चाहिए कि मुझे तो टॉप पर आना है। अब आपका टारगेट 630, 650, 660 नहीं, 720 ही होना चाहिए और उसी टारगेट को लेकर के अब हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यही है reality of cut off.
हम्म, तो जाने से पहले बस हम आपको यही रिक्वेस्ट करेंगे कि आपका क्या स्कोर बन रहा है और उस हिसाब से आपका क्या रैंक है, ये ज़रूर इस वीडियो में डालिए, इसके कमेंट बॉक्स में डालिए, ताकि बाकी सारे बच्चों को भी उस हिसाब से हमारा जो डेटा है वो कितना एक्यूरेट है वो पता चले, ताकि हमने जो डेटा बताया, हमने जो आपको CUT OFF बताया, उसकी एक लेजिटिमेसी बताई जाए। ठीक है, तो वी आर विद यू। आप रिपीट करने का सोचो ना सोचो, हर सिचुएशन में, हर डिसीजन में हम आपके साथ हैं। आपको कोई भी पर्सनल गाइडेंस, पर्सनल मेंटरशिप चाहिए, आप कोई भी प्रॉब्लम में हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म मिल जाएगा, प्लीज़ उससे भर दीजिएगा। आपको हम जितना हो सके पर्सनल गाइडेंस देके आपकी जो भी दिक्कतें हैं उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी हमारे साथ बने रहिएगा।